महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव जैसे जैसे नज़दीक आ रहे हैं, राजनीतिक पार्टी के नेताओं के बीच में प्रतिस्पर्धा भी देखने को मिल रही है। और ऐसे में खबर सामने आई कि महाराष्ट्र में एकनाथ शिंदे की शिवसेना ने आदित्य ठाकरे के खिलाफ milind deora को उतार दिया। आखिरकार क्यों milind deora को उतारा गया? दरअसल इसके पीछे एक बड़ी वजह है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे की पार्टी शिवसेना ने अपनी दूसरी लिस्ट जारी की तो एक नाम ने सबका ध्यान खींचा। इस लिस्ट में शिवसेना ने अपने राज्यसभा सांसद मिलिंद देवड़े, देवड़ा को मुंबई की वर्ली विधानसभा सीट से उम्मीदवार बनाया। वर्ली अब हाई प्रोफाइल सीट बन चुकी है क्योंकि मिलिंद के सामने वर्ली से वर्तमान विधायक आदित्य ठाकरे की चुनौती है। इस सीट पर तीन सेनाएं, शिवसेना, शिवसेना यूबीटी और महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना आमने सामने हैं। अपने दर्शकों को बता दें, वर्ली से टिकट मिलने के बाद milind deora ने अपनी पार्टी शिवसेना को धन्यवाद दिया और वर्ली के हर निवासी की आवाज़ मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे तक पहुंचाने की बात कही। वहीं आधिकारिक घोषणा के बाद उद्धव ठाकरे की शिवसेना यूबीटी ने कहा कि milind deora वर-, वर्ली सीट पर अपनी जमानत नहीं बचा पाएंगे। महायुति गठबंधन में भारतीय जनता पार्टी की प्रवक्ता शाइना एनसी ने भी वर्ली से टिकट के लिए दावेदारी कर रही थी, लेकिन मिलिंद की उम्मीदवारी के बाद शाइना एनसी ने उनका समर्थन कर दिया। मुंबई में जन्मे milind deora जाने माने कांग्रेस नेता मुरली देवड़ा के बेटे हैं और 2004 में पहली बार 27 साल की उम्र में उन्होंने मुंबई दक्षिण लोकसभा सीट से उपचुनाव जीता था। मिलिंद ने इस सीट से दो बार की सांसद और बीजेपी नेता जयंतीबेन मेहता को हराया था। 2009 के लोकसभा चुनाव में भी मिलिंद जीते और यूपीए टू सरकार में राज्य मंत्री बनाए गए। मिलिंद जब मंत्री बने थे तब उनकी उम्र 34 साल थी और वो तत्कालीन केंद्र सरकार के युवा चेहरों में से एक थे। आदित्य ठाकरे की कहानी भी milind deora से मिलती जुलती है। जन्म, अ, जो है मशहूर ठाकरे परिवार में हुआ तो राजनीति विरासत में मिल गई। 2019 के विधानसभा चुनाव में 29 साल की उम्र में पहली बार चुनाव लड़ा और मुंबई दक्षिण की वर्ली सीट से चुनाव जीतकर महाराष्ट्र सरकार में कैबिनेट मंत्री बने। वर्ली सीट मुंबई दक्षिण लोकसभा क्षेत्र में आती है और मिलिंद यहां से दो बार सांसद रह चुके हैं। वहीं आदित्य ठाकरे पिछले पाँच साल पाँच से यहाँ विधानसभा प्रतिनिधि हैं। ऐसे में वर्ली के मतदाता का झुकाव किस ओर रहेगा, ये वाकई देखने वाली बात रहेगी।